In association with Kutumb app.
अनेक ग्रुपों से पाइए छुटकारा, आपके संगठन का अपना ऐप कुटुंब ऐप।
नमस्कार, मैं हूं Nikhil और आप देख रहे हैं The Lallantop Show। बात आज कहां से शुरू की जाए? पांच राज्यों में चुनाव का माहौल है तो हम वहां से भी बात शुरू कर सकते हैं। बात करने को तो चुनावी भीड़ और धार्मिक भीड़ को देखने के नजरिए से भी शुरुआत की जा सकती है। होने को तो शुरुआत उन आंकड़ों से भी हो सकती है जो पांच चुनावी राज्यों में शिक्षा, विकास और महंगाई के हैं। अगर मौज के साथ लेकिन शुरू करना हो तो एक विदेशी मेहमान को मिले देसी न्योतों की कहानी भी आपको बता सकते हैं। मगर मुद्दा गंभीर है तो पिछले दिनों खूब चर्चा में रही एक तस्वीर को सामने रखकर आज शुरुआत एक कविता से करेंगे। प्रधानमंत्री के सुरक्षा दस्ते की Punjab वाली तस्वीर पर नज़र और कविता के शब्दों पर गौर रखिएगा। इस कदर बेमतलब रहना सिखाया जाता है उन्हें कि प्रधानमंत्री को हमेशा घेरे में लिए रहते। उन्हें इस बात से कोई मतलब नहीं होता प्रधानमंत्री जनता से क्या कह रहे हैं। जिस वक्त प्रधानमंत्री बोलते जा रहे होते हैं, कमांडो अपनी बिल्लौट निगाहों से लगातार देख रहे होते हैं हमें इधर उधर। जी, प्रधानमंत्री की सुरक्षा में लगे धीर गंभीर SPG यानी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के कमांडो, उनकी तस्वीर और हर तस्वीर के साथ उनके मिजाज की व्याख्या करती पवन किरण की ये कविता। यूं तो कविता बड़ी है मगर पूरी कविता का सार SPG कमांडोज की कर्तव्य परायणता पर टिका है। उनकी मनोदशा, सुरक्षा के प्रति उनकी संजीदगी, उनका चौकन्नापन ये कविता हमें समझाती है। तो अब सवाल आपके मन में यह आता होगा कि आखिर ये कविता आज क्यों सुनाई जा रही है? आज तो पीएम की सुरक्षा में कोई चूक से जुड़ा कोई अपडेट भी नहीं आया, ना ही सुप्रीम कोर्ट में चल रही सुनवाई के दौरान कोई टिप्पणी हुई। तो वजह है सोशल मीडिया, खासकर ट्विटर पर प्रधानमंत्री मोदी के इस SPG COMMANDO के नाम और जाति को लेकर की गई टिप्पणियां, उससे जुड़ी झूठी शान और जाति अस्मिता का बखान। दरअसल वो SPG कमांडोज जिनका नाम तो ना कोई जानता है ना ही कोई पहचान जानता है, चेहरे पर उनके कोई विशेष भाव नहीं होते, आंखें तक कोई नहीं पढ़ सकता, उनके बारे में कोई खास खबर भी नहीं। बस आम लोग सिर्फ इतना जानते हैं कि काले सूट वाले कुछ लोग होते हैं जो हर वक्त हमारे देश के प्रधानमंत्री के इर्द गिर्द साए की तरह रहते हैं। कोई रैली हो या फिर स्वतंत्रता दिवस पर पीएम का बच्चों के बीच जाना हो, ये SPG कमांडोज एक विशेष सुरक्षा घेरा बनाए रखते हैं, आंखों पर टैक्टिकल काला चश्मा लगाते हैं, हाथ में आधुनिक हथियार रखते हैं, उंगलियां ट्रिगर पर और पलक झपकते ही खतरे को भांप भी लेते हैं। थोड़ा बहुत चर्चा लोग उस सूटकेस के बारे में भी कर लेते हैं, कुछ किंवदंतियां सुनाते हैं जो SPG कमांडोज के हाथों में होता है। इससे ज़्यादा जनरली हम लोगों के बीच SPG को लेकर बात नहीं होती है, मगर कुछ लोग न जाने कहां से उस कमांडो की जाति और नाम खोज लाए जो Punjab के फिरोजपुर में flyover पर रुके प्रधानमंत्री के काफिले में सबसे आगे खड़ा नजर आता है।
गुर्जर सम्राट मिहिर भोज ट्रस्ट नाम के हैंडल ने लिखा, परिवेश चौहान गुर्जर हमेशा देश के यशस्वी प्रधानमंत्री की SPG सुरक्षा में शामिल हैं। पिता प्रेम सिंह निवासी तितरवाड़ा, कैराना, जिला शामली, उत्तर प्रदेश। बहुत ही गर्व की बात है, यानी पहला नाम प्रवेश चौहान यानी गुर्जर बताया गया। धड़ाधड़ शेयर भी किया जाने लगा ये ट्वीट। इतने में जाट समाज नाम के वेरीफाइड ट्विटर हैंडल ने इसी कमांडो को जाट बता दिया और लिखा, जहां मैटर बड़े होते हैं वहां जाट खड़े होते हैं। चौधरी साहब फ्रॉम बड़ौत, बागपत। यानी इस ट्वीट के साथ कमांडो पर जाटों ने अपना दावा ठोक दिया। जाट गुर्जर की चर्चा में एक और फोटो आ गई जिसमें SPG COMMANDO का नाम विनोद आंबेडकर होने का दावा किया गया। इतने दावे कम थे कि कायस्थ खबर नाम के ट्विटर हैंडल ने अब इस कमांडो का नाम हनुमान श्रीवास्तव बता दिया। लिखा, SPG COMMANDO हनुमान श्रीवास्तव Punjab में भीड़ के सामने ये शेर अकेला खड़ा हो गया। प्रधानमंत्री जी की सुरक्षा के लिए उंगली ट्रिगर पर थी, बस मोदी जी के आदेश की देरी थी। अब तक कमांडो से जुड़े चार नाम और चार जातियां सबके सामने आ चुकी थी। जाति बखान के भाव से सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म के साथ साथ अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर किया जाने लगा। इतने में एक और ट्विटर हैंडल कूद पड़ा, चारों के दावों को नकारते हुए जातियों से जोड़ने पर डपटने के अंदाज में इस ट्विटर हैंडल ने लिखा, जातिवाद का असर देखिए, भक्तों ने SPG COMMANDO सतपाल अहीर को अपने ढंग से बांट लिया। मतलब पहले तो यह हैंडल खुद कमांडो को एक जाति से जोड़ रहा है और दूसरा बाकियों को डांट भी लगा रहा है। है ना गजब, इसी को कहते हैं चुचपा। लेकिन ये सब हो क्यों रहा है? एक कमांडो के पांच पांच नाम और पांच पांच जातियां क्यों बताई जा रही हैं? और सबसे बड़ा सवाल, ऐसा करने वाले हैं कौन, कहां से आते हैं? इसका जवाब थोड़ा सिंपल है, ये हमारे आपके बीच के ही लोग हैं, मगर उनकी सोच के पीछे है जातीय अस्मिता का वो झूठा अभिमान जिसमें खुद को दूसरे से श्रेष्ठ साबित करने की कोशिश उनकी बनी रहती है। इसके पीछे जातीय दम दिखाने की कोशिश करती वो मानसिकता है जो खुद जातीय खांचे से बाहर आना ही नहीं चाहती और ना ही दूसरों को आने देना चाहती है। वरना भले ये कैसे संभव है कि उस कमांडो की जाति खोज ली जाए जिसके बारे में पब्लिक डोमेन में कोई जानकारी है ही नहीं। उसका नाम पता बताकर जातिवाद और क्षेत्रवाद की भावना को बढ़ाया जा रहा है। यहाँ प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक के मामले से भी एक तस्वीर के आश्रय कमांडो की जाति खोज लेने वालों की सोच और समझ को पकड़ने की जरूरत है जो खुद को और खुद की जाति को दूसरों से सर्वोपरि मानकर चलते हैं। ऐसे लोगों की ना सिर्फ भर्त्सना होनी चाहिए बल्कि कायदे से सुरक्षा की गंभीरता और सामाजिक समझ पैदा करने की भी जरूरत है इन लोगों के बीच। रहा सवाल कि उस SPG COMMANDO का नाम क्या है, परिवेश गुज्जर या चौधरी साहब या विनोद आंबेडकर या हनुमान श्रीवास्तव या सतपाल अहीर, पांचों दावे गलत हैं और गलत होने की वजह यह है कि SPG कमांडोज के नाम और उनकी पहचान प्रधानमंत्री के सुरक्षा दस्ते SPG के अलावा कोई नहीं जानता। SPG Act 1988 के तहत SPG कमांडोज के नाम और पहचान गोपनीय रखे जाते हैं। यहाँ तक कि उनकी ट्रेनिंग किस तरह से होती है ये भी कभी सार्वजनिक नहीं किया जाता। रही बात जातीय या धार्मिक जुड़ाव की, तो SPG Act 1988 के दसवें पॉइंट के तहत SPG कमांडोज के लिए साफ निर्देश और लिखित गाइडलाइंस हैं जो बाइंडिंग है। SPG COMMANDO को प्रेस और पब्लिकेशन से भी बात करने की मनाही है। SPG समूह का कोई भी सदस्य बिना सरकार के स्वीकृति के किसी भी ट्रेड यूनियन, राजनीतिक संघ या श्रमिक संघ का सदस्य नहीं बन सकता। वो किसी भी ऐसे समाज, संस्था, संघ या संगठन से भी नहीं जुड़ा रह सकता जो किसी भी तरह से सामाजिक, मनोरंजक या धार्मिक प्रकृति का हो। वो किसी ऐसी बैठक या प्रदर्शन में भी शामिल नहीं हो सकता जिसका उद्देश्य राजनैतिक या कुछ और भी हो। यानी साफ है कि कोई भी SPG COMMANDO किसी जातीय, धार्मिक या राजनीतिक संगठन से नहीं जुड़ सकता। वो व्हाट्सएप पर चलने वाले ब्राह्मण सभा, क्षत्रिय सभा, जाट एकता, गुर्जर ट्रस्ट, कायस्थ सभा, दलित एकता मंच जैसे ग्रुप का हिस्सा नहीं बन सकता। प्रधानमंत्री की सुरक्षा के अति महत्वपूर्ण काम में लगे कमांडोज को जातियों में बांटने वालों को ये सारी बातें जो हमने जस्ट अभी बताई, दिमाग के तलों में लगे जालों को साफ कर कायदे से बैठा लेनी चाहिए। और हाँ, अगर किसी कमांडो से उसकी जाति पूछी जाएगी तो हो सकता है कि उसका जवाब राष्ट्रकवि दिनकर के शब्दों में है, जाति जाति रटते जिनकी पूंजी केवल पाषंड, मैं क्या जानूं जाति जाति है मेरे भुजदंड। खैर, व्यक्तियों को जोड़कर बनती है जाति और जाति को जोड़कर समूह, और कई समूहों का समागम ही एक जगह हो जाए तो बन जाती है भीड़। तो अब बात भीड़ की खबर पर, और भीड़ भीड़ में भी फर्क होता है। एक होती है चुनावी भीड़ जिस पर आजकल चुनाव आयोग बड़ा सख्त है, और दूसरी होती है धार्मिक भीड़ जिसके आगे सरकार के साथ साथ चुनाव आयोग भी नतमस्तक है। कोरोना की वजह से चुनावी रैलियों और रोड शोज पर रोक है। डोर टू डोर कैंपेन में भी पांच लोगों का नियम है ताकि भीड़ न लगने पाए। मगर इत्तेफाक देखिए कि चुनाव आयोग ने आज Punjab के चुनाव की तारीख 14 फरवरी से बदलकर 20 फरवरी कर दी, क्योंकि Punjab के वोटर भीड़ की शक्ल में वाराणसी में जमा होने वाले हैं। और यही फर्क है चुनावी और धार्मिक भीड़ के बीच। चुनावी भीड़ पर रोक है मगर धार्मिक भीड़ की वजह से चुनाव टल सकता है। दरअसल Punjab के सीएम के साथ साथ सभी पार्टियों ने आग्रह किया कि 16 फरवरी को संत रविदास की जयंती है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में उनकी जयंती पर बड़ा कार्यक्रम होता है। 10 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक बनारस समागम चलता है, जिसमें Punjab से अनुसूचित जाति के लोग, खासकर रैदासिया समाज, बड़ी तादाद में रविदास जयंती मनाने के लिए वाराणसी में होता है। कोरोना के खतरे को दरकिनार करते हुए एक तरह का बड़ा धार्मिक मेला लगेगा। Punjab से आई लाखों की भीड़ वाराणसी में जुटेगी तो Punjab में वोट कौन देगा? ये यक्ष प्रश्न राजनीतिक पार्टियों और चुनाव आयोग के सामने खड़ा हुआ। चूंकि वोट बैंक ध्यान में रखकर धार्मिक भीड़ और आयोजन को रोकने का जोखिम कोई सरकार या सियासी पार्टी नहीं ले सकती, तो चुनाव आयोग को Punjab चुनाव की तारीख 14 से 20 फरवरी करनी ही पड़ी। इसलिए तो हमने कहा कि भीड़ भीड़ में फर्क होता है। 14 जनवरी को मकर संक्रांति के दिन वर्चुअल रैली के नाम पर लखनऊ में समाजवादी पार्टी ने भीड़ जुटा ली तो एफआईआर दर्ज हो गई।
इलाके के इंस्पेक्टर को सस्पेंड भी कर दिया गया। मगर ठीक उसी दिन संक्रांति का त्यौहार मना रही लाखों की भीड़ संगम में डुबकी लगाती है। पश्चिम बंगाल के गंगा सागर में हजारों की भीड़ जुट जाती है। कोई कुछ नहीं बोलता क्योंकि मामला धार्मिक है। धर्म के नाम पर राजनीति करना सियासी पार्टियां और सरकारें बखूबी जानती हैं, मगर कोरोना के खतरे से बचाने के लिए धर्म के सामने खड़े होने का रिस्क ना तो राजनीतिक दल लेना चाहते हैं और ना ही चुनाव आयोग। पांच लोगों से ज्यादा होने पर नोएडा में Congress प्रचार कर रहे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पर एफआईआर दर्ज हो गई। अमरोहा में BJP प्रत्याशी महेंद्र खड़गवंशी और अमरोहा की ही नौगांवा सीट पर BJP प्रत्याशी देवेंद्र नागपाल दोनों ने टिकट मिलने के बाद जुलूस निकाला तो आचार संहिता का उल्लंघन माना गया और उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो गई। आरोप भीड़ जुटाने के लगे। सियासी भीड़ पर तो चुनाव आयोग लगाम लगाने की कोशिश कर रहा है, मगर धार्मिक भीड़ की वजह से चुनाव की डेट भी टाल रहा है, क्योंकि भीड़ भीड़ में फर्क जो है मगर कायदे से होना नहीं चाहिए। कोरोना का खतरा तो हर तरह की भीड़ से है, वो धर्म और चुनाव में फर्क कैसे कर सकता है। बात चुनाव की उठी है तो पांच राज्यों में चुनाव जहां जहां हो रहा है उनमें से एक सूबा गोवा भी है, जहां के विधानसभा चुनाव उसकी चर्चा थोड़ी कम होती है, मगर हमारी जिम्मेदारी है कि वहां क्या चल रहा है इसकी भी जानकारी आपको दें, क्योंकि वहां का मामला कम दिलचस्प नहीं है। BJP को हराने के लिए उतरी Congress, टीएमसी और आम आदमी पार्टी आपस में ही लड़ने लगे हैं और वो लड़ाई जमीन से ज्यादा सोशल मीडिया पर दिख रही है। आज क्या हुआ है बताते हैं, थोड़ा सा ब्रीफ बैकग्राउंड है फिर अपन आज पे आएंगे। गोवा में विधानसभा की 40 सीटें हैं, बहुमत का आंकड़ा है 21। पिछले चुनाव में Congress को सबसे ज्यादा सीटें मिली थी 17, लेकिन 13 सीट पाने वाली भाजपा ने जोड़ तोड़कर सरकार अपनी बना ली। अब इस बार Congress ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। खुद राहुल गांधी ने गोवा को लेकर बैठक की है, लेकिन मुकाबला हर बार की तरह दो तरफा नहीं रह गया है। इस बार दो प्लेयर्स और आ गए हैं, आम आदमी पार्टी और ममता बनर्जी की तृणमूल Congress यानी टीएमसी। गोवा में आते ही टीएमसी ने Congress में तोड़फोड़ कर दी। पूर्व सीएम लुइजिनो फलेरिया को पार्टी में शामिल करा लिया, कई और नेता भी तोड़े। लेकिन चुनाव करीब आते आते टीएमसी को लगने लगा कि वो अकेले कुछ नहीं कर पाएगी, तो फिर Congress के साथ गठबंधन की बात करने लगी। प्रभारी नेता और टीएमसी सांसद महुआ मित्रा ने Congress को गठबंधन प्रस्ताव देने की बात कही, लेकिन ट्विटर पर ही Congress नेताओं से उनकी भिड़ंत भी हो गई। महुआ मित्रा के प्रस्ताव के जवाब में पूर्व गृह मंत्री चिदम्बरम ने ट्वीट करके लिख दिया, मेरा आकलन है कि आम आदमी पार्टी और तृणमूल Congress गोवा में गैर भाजपा वोट को केवल खंडित ही करेंगे। श्री अरविंद केजरीवाल द्वारा पुष्टि की गई है। गोवा में मुकाबला Congress और भाजपा के बीच है। अब इस ट्वीट के थोड़ी देर बाद आम आदमी पार्टी प्रमुख अरविंद केजरीवाल चिदम्बरम के ट्वीट को कोट करते हुए रिप्लाई कर रहे हैं। उन्होंने लिखा, उनके शब्द अरविंद केजरीवाल के, सर रोना बंद कीजिए, हाय रे मर गए रे, हमारे वोट काट दिए रे। Goans will vote where they see hope. Congress is hope for BJP, not Goans. 15 of your 17 MLA switch to BJP.
टीएमसी की महुआ मित्रा का भी ट्वीट आया कि वो ट्वीट की शैडो फाइटिंग में नहीं फंसेंगी। भाजपा को हराने के लिए गठबंधन का औपचारिक प्रस्ताव Congress नेतृत्व को दे दिया गया है। मगर इन सब के बीच Congress की तरफ से संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने गोवा में टीएमसी से गठबंधन करने से इनकार कर दिया। काफी उठापटक मची हुई है, Congress से तो नहीं मगर तृणमूल Congress ने सुधीन धवलीकर की महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी एमजीपी के साथ गठबंधन कर लिया है। पांच राज्यों में चुनाव में जीत के लिए पार्टियां हर तरह के जुगाड़ करने में लगी हैं, लेकिन पांच राज्यों में पांच साल तक रही सरकारों ने क्या किया, अब बड़ी खबर में बात इस पर करेंगे। पांच राज्यों में चुनाव है, राजनीति में तू तू मैं मैं वाला तनाव है, मगर आम जनता को हिसाब चाहिए पांच साल की सरकारों के कामकाज का। PM Modi के नारे डबल इंजन और उसकी सरकार वाले राज्यों के अलावा बाकी राज्यों में पिछले पांच साल में कितना काम हुआ, खासकर स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में, एक एक कर आज बड़ी खबर में विस्तार से इसी पर बात की जाएगी। अंग्रेजी का अखबार है इंडियन एक्सप्रेस। पहले पन्ने पर ही आंचल मैगजीन और सनी वर्मा की एक रिपोर्ट मिलती है। रिपोर्ट में आरबीआई के डेटा के आधार पर चुनावी राज्यों के खर्चे का विश्लेषण किया गया है। ये रिपोर्ट कहती है कि उत्तर प्रदेश और Punjab में शिक्षा पर खर्च देश की औसत राष्ट्रीय खर्च से भी कम हो गया है। उत्तर प्रदेश में साल 2016-17 में राज्य के कुल खर्च में शिक्षा पर खर्च 16.7 फीसदी था, जो 2021-22 में घटकर 12.5 फीसदी रह गया। पांच साल में उत्तर प्रदेश की सरकार ने शिक्षा बजट को कम कर दिया, जो राष्ट्रीय औसत से भी नीचे आ गया, जबकि पूरे देश में औसतन खर्च हो रहा है 13.9 फीसदी। Punjab में 2016-17 में शिक्षा पर खर्च कुल खर्च का 8.6 फीसदी था, जो अब यानी कि 2021-22 में बढ़कर 10 फीसदी हो जाता है। कुछ इजाफा यहाँ हुआ है, लेकिन Punjab अभी राष्ट्रीय औसत से नीचे रह गया। याद कीजिए 13 कुछ था, यहाँ पे भैया 10 तक के पहुंचे हैं। उत्तराखंड की बात करें तो वहां डबल इंजन की सरकार है, माने उत्तराखंड में भी BJP की सरकार है और केंद्र में भी। पांच साल में शिक्षा का बजट यहां भी नहीं बढ़ा। 2016-17 के 18.1 फीसद के मुकाबले अब यानी 2021-22 में उत्तराखंड में शिक्षा पर खर्च 17.3 फीसद रह गया है। गोवा पे आते हैं, यहां भी सरकार ने 14.1 फीसद से शिक्षा का बजट घटाकर 13.1 फीसदी कर दिया है। मणिपुर में 12.2 था, अब 10.7 फीसद हो गया है। यानी पांच के पांच राज्यों ने शिक्षा का बजट कम किया। एक उत्तराखंड को छोड़ दें तो बाकी चार राज्यों का शिक्षा बजट राष्ट्रीय औसत जो कि 13.9 फीसद है उससे कम है। तो ऐसे में सवाल तो उठेगा ही कि क्या देश की सरकारें शिक्षा को जरूरी मानती हैं या नहीं मानती? पढ़ेगा नहीं तो इंडिया बढ़ेगा कैसे? इस सवाल पर सरकारें बैठक करके विचार करें, क्योंकि शिक्षा और स्वास्थ्य जरूरी कोई और मुद्दा हो नहीं सकता। मगर सरकारें ध्यान सबसे कम इन्हीं की तरफ देती हैं, क्योंकि स्वास्थ्य के आंकड़े भी देखने लायक हैं। देश में स्वास्थ्य पर औसतन खर्च होता है 5.5 फीसद।
सौ रुपये अगर आपका बजट है तो आप साढ़े पाँच लगा देते हैं, मगर इसके मुकाबले Punjab में तीन दशमलव चार फीसदी हो रहा है, मणिपुर में चार दशमलव दो फीसदी हो रहा है। मतलब इन दोनों राज्यों में राष्ट्रीय औसत से कम खर्च हुआ। गोवा में छह दशमलव आठ फीसदी खर्च हुआ, उत्तराखंड में छह दशमलव एक फीसदी खर्च हुआ और उत्तर प्रदेश में खर्च हुआ पाँच दशमलव नौ फीसद। यानी इन तीन राज्यों ने राष्ट्रीय औसत से ज्यादा खर्च किया। एक बात और, मणिपुर को छोड़कर बाकी के चार राज्यों ने स्वास्थ्य पर खर्चा 2016-17 के मुकाबले बढ़ाया है। यहां थोड़ा सुधार नजर आता है, वजह कोरोना आपदा ही है। अब शिक्षा और स्वास्थ्य पर कम या ज्यादा खर्च को लेकर कई बार यह तर्क भी होता है कि जिस राज्य में ज्यादा जरूरत थी उसने ज्यादा खर्च कर दिया, जहां कम खर्च की जरूरत थी वहां कम खर्च हुआ। मसलन किसी राज्य में स्वास्थ्य का बुनियादी ढांचा अगर ठीक है तो वहां कम खर्च की जरूरत पड़ेगी, तो वो स्वास्थ्य के बजाय वो पैसा कहीं और खर्च करेंगे। इसी तरह से खर्चे के हिसाब से राज्यों को एक तराजू में तोला नहीं जा सकता। तो फिर राज्य की सरकारों के कामों को कैसे तोलेंगे? यहाँ एक और पैमाना है, वो ये कि राज्य ने विकास के कामों पर राज्य की जीडीपी के मुकाबले कितना खर्च किया। इस पैमाने पर खर्चे का राष्ट्रीय औसत है तेरह दशमलव एक फीसद। Punjab और उत्तराखंड का खर्च राष्ट्रीय औसत से कम है। Punjab ने सिर्फ ग्यारह दशमलव पांच फीसद खर्च किया तो उत्तराखंड ने ग्यारह दशमलव सात फीसद। बाकी के तीन राज्यों ने राष्ट्रीय औसत से ज्यादा खर्च किया। सबसे ज्यादा मणिपुर ने तिरालीस दशमलव सात फीसद, यूपी ने सत्रह दशमलव एक फीसद और गोवा ने सत्रह दशमलव नौ फीसद खर्च किया। अब इसमें देखने वाली चीज एक और है, मणिपुर और Punjab ने विकास कार्यों पर अपना खर्च बढ़ाया है, यूपी में उतना ही है, जबकि गोवा और उत्तराखंड में यह खर्च कम हुआ है। ये इतना सारा डेटा हमने आपको इसलिए बताया ताकि नेताओं के तमाम दावों और वादों की आंधी में आप तथ्यों पर टिके रह सकें, तथ्य और सत्य के आधार पर अपनी सरकार का मूल्यांकन कर सकें। हमारी कोशिश लगातार आपको सत्य से रूबरू कराना बनी हुई है। सत्य सापेक्ष है मगर तथ्य भी जरूरी हैं और एक तथ्यात्मक जानकारी डबल इंजन की सरकार, सरकार के नारे और उसकी थ्योरी पर भी है। पिछले सात आठ साल में डबल इंजन का जितना जिक्र फाइटर जेट या डबल इंजन वाले हेलीकॉप्टर के लिए ना हुआ होगा, उससे ज्यादा कहीं चुनावी मंचों से इसकी बात हुई। इतनी बार ये शब्द बोला गया है कि अब राजनीति में रुचि ना रखने वाला भी जान गया है कि डबल इंजन की सरकार का मतलब क्या होता है, और जब इसकी परिभाषा प्रधानमंत्री बताते हैं तो हर कोई बखूबी जान जाता है। आप सुन लीजिए।
डबल इंजन की सरकार यानी संसाधनों का सही इस्तेमाल। डबल इंजन की सरकार यानी भरपूर संवेदनशीलता। डबल इंजन की सरकार यानी लोगों के सामर्थ्य को बढ़ावा। डबल इंजन की सरकार यानी सेवा भाव, समर्पण भाव। डबल इंजन की सरकार यानी संकल्पों की सिद्धि। और डबल इंजन की सरकार यानी समृद्धि की तरफ एकजुट प्रयास।
डबल इंजन मतलब केंद्र में जिस पार्टी की सरकार हो, राज्य में भी उसी पार्टी या उसके सहयोगियों की सरकार। प्रधानमंत्री मोदी की तरफ से दिया गया ये ऐसा नारा है जो राजनीति के पटल पर चल निकला है, हिट है। कई राज्यों में इसी के दम पर जीत भी मिली। तो सवाल यह है कि क्या डबल इंजन की सरकार बनने से लोगों का फायदा होता है? क्या डबल इंजन की सरकार के फायदे देखकर लोग भाजपा को वोट देते हैं? डबल इंजन वाला जुमला भाजपा के लिए कितना काम आता है? अब जरा इसका भी विश्लेषण कर लेते हैं। सीएसडीएस और लोकनीति ने डबल इंजन पर वोटर्स की राय का सर्वे किया। इस पर इंडियन एक्सप्रेस में ज्योति मिश्रा की रिपोर्ट छपी है। ये रिपोर्ट कहती है कि 2014 से लेकर अब तक 40 विधानसभा चुनाव हुए हैं। इनमें से 31 चुनावों से पहले और बाद में सीएसडीएस लोकनीति ने सर्वे किया। जिन 31 चुनावों में सर्वे किया गया उनमें से 22 में चुनाव के सर्वे में जनता से एक सवाल ये भी पूछा गया कि जिस पार्टी की सरकार केंद्र में है वही पार्टी राज्य में सरकार में बना बनती है अगर उसकी सरकार, तो फायदा होगा क्या? सर्वे में क्या पाया गया उसे नोट करते चलिए। 2014 में हरियाणा, महाराष्ट्र और झारखंड में विधानसभा के चुनाव हुए थे। तब हरियाणा में 45% लोग पूर्ण रूप से सहमत थे कि राज्य के विकास के लिए केंद्र और राज्य में एक ही पार्टी की सरकार होनी चाहिए, जबकि सिर्फ 11% लोग इस विचार से पूर्ण रूप से असहमत थे। इसी तरह झारखंड में 29% लोग पूर्ण सहमत थे और 7% पूर्ण असहमत। महाराष्ट्र में 41% लोग पूर्ण सहमत थे और सिर्फ 10% असहमत। कहने का मतलब ये कि ज्यादातर लोगों को ये विचार पसंद आया कि केंद्र और राज्य में एक ही पार्टी की सरकार हो तो राज्य का विकास होगा। इस विचार का असर हमने नतीजों में भी देखा। जैसा कि हमने पहले बताया, ये 2014 के लोकसभा चुनाव के तुरंत बाद हुए विधानसभा चुनावों का नतीजा था। जैसे जैसे बाद के विधानसभा चुनावों तक आएंगे, लोगों में मान्यता ये कमजोर पड़ने लगती है, ऐसा डेटा सजेस्ट करता है, हम नहीं कह रहे। केंद्र और राज्य में एक ही पार्टी की सरकार होने से लोगों की राय बदल भी जाती है। 2015 में दिल्ली में विधानसभा का चुनाव होता है और तब सीएसडीएस के सर्वे में सिर्फ 29% लोग कहते हैं कि विकास के लिए डबल इंजन की सरकार चाहिए होगी। 37% लोगों ने माना था कि इसकी जरूरत नहीं है। और जब हमने चुनाव नतीजे देखे तब हमने ये देखा कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार बन गई। अब आइए 2016 के साल में, उस साल 4 राज्यों में विधानसभा के चुनाव हुए, पश्चिम बंगाल, असम, तमिलनाडु और केरल। इस विचार का पूरी तरह विरोध करने वाले सिर्फ 7% लोग थे। हमने देखा कि असम में तब BJP की सरकार बनी, मुख्यमंत्री बने सर्बानंद सोनोवाल। इसके आगे मामला और भी दिलचस्प है। 2017 से 2020 के बीच चुनाव हुए तो उत्तर भारत के कई राज्यों में जहां भाजपा मजबूत है वहां भी लोगों का डबल इंजन की सरकार से भरोसा उठता दिखा। Punjab, हिमाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड और उत्तर प्रदेश में डबल इंजन की सरकार बनाने को लेकर लोगों में बहुत उत्साह नहीं दिखा।
मसलन UP की बात करते हैं, 2017 में सीएसडीएस लोकनीति के सर्वे में UP के 24% लोगों ने माना था कि डबल इंजन की सरकार की पूर्ण जरूरत है, जबकि 16% ने पूरी तरह से इस विचार को खारिज किया था। माने डबल इंजन की सरकार में विकास होने से सहमत और असहमत होने वाले लोगों में सिर्फ 8% लोगों का फर्क था। हिमाचल प्रदेश में तो सिर्फ 10% लोगों ने ही कहा कि डबल इंजन की सरकार आने से विकास होगा। त्रिपुरा, राजस्थान और उत्तराखंड में डबल इंजन की सरकार का समर्थन करने वालों की संख्या ज्यादा थी और हमने ये भी देखा कि त्रिपुरा और उत्तराखंड में भाजपा की सरकार बनी भी, हालांकि राजस्थान में Congress सत्ता में चली आई। अब आते हैं 2021 में, बिल्कुल आखिर के चार विधानसभा चुनाव की बात करते हैं। असम, केरल, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल में है वो चुनाव। इन चारों राज्यों में डबल इंजन की सरकार का आइडिया जनता को खास पसंद नहीं आया। सहमत होने वालों से ज्यादा फीसद असहमत होने वालों का था। मसलन पश्चिम बंगाल में 26% लोगों ने डबल इंजन सरकार की तरफदारी की थी और 33% ने माना था कि विकास के लिए डबल इंजन की सरकार जरूरी नहीं है। ऐसे ही केरल में 2016 में लोगों ने डबल इंजन की सरकार का समर्थन किया था, लेकिन 2021 के चुनाव में 54% लोगों ने डबल इंजन वाली सरकार के आइडिया को खारिज किया। सिर्फ 20% लोगों ने ही समर्थन किया था। तो इस डेटा से हम क्या निष्कर्ष निकालते हैं? यही कि डबल इंजन की सरकार का आइडिया सुनने में अच्छा लगता है। शुरू में जनता भी डबल इंजन के मुंह पाश में आई, लेकिन हाल के चुनावों में डबल इंजन के फायदों का जनता पर ज्यादा असर नहीं दिखता। मतलब नेताओं के वादों को परखने के लिए जनता के पास अब अनुभवजन्य ज्ञान है। और आंकड़े बता रहे हैं कि डबल इंजन के नारे पर अब जनता पहले की तरह जानिसार नहीं हो रही। अब जनता दूसरे विकल्पों में भी संभावनाएं तलाशने में लगी है। चूंकि हिंदुस्तान संभावनाओं का देश है, तो हिंदुस्तान में संभावना दुनिया के नंबर 1 रईस, स्पेस जायंट और जाने माने उद्योगपति Elon Musk भी तलाश रहे हैं। दरअसल वाकया बड़ा मजेदार हुआ, कुछ लोगों को पता भी होगा पहले से। 4 दिन पहले प्रणय पटोले नाम के भारतीय नागरिक ने ट्वीट किया, Elon Musk को टैग किया उन्होंने और पूछा कि आपकी टेस्ला कार भारत में कब लॉन्च होने वाली है। इस पर Elon Musk का जवाब आ गया। ट्वीट कर उन्होंने लिखा, still working through a lot of challenges with the government, मतलब काम चल रहा है लेकिन सरकार की तरफ से कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। बस मस्क ने इतना भर क्या लिख दिया, निवेश के लिए मस्क को मस्का लगाने वालों की लंबी कतार खड़ी हो गई और कतार में खड़े थे खासम खास। सबसे पहले तेलंगाना के मंत्री और मुख्यमंत्री केसीआर के बेटे केटीआर ने ट्वीट को कोट किया और ट्वीट करते हुए लिखा कि सारी सहूलियतें हम आपको दे देंगे तेलंगाना में, निवेश का न्योता दे दिया। थोड़ी देर में Punjab की तरफ से सिद्धू ने न्योता भेज दिया। तमिलनाडु के मंत्री टी आर बी राजा ने भी फौरन ट्वीट कर मस्क को अपने यहाँ बुला लिया। महाराष्ट्र तो औद्योगिक राज्य है ही, तो वो कैसे शांत रहता। मंत्री जयंत पाटिल ने भी ट्वीट कर न्योता दिया। बंगाल की तरफ से मंत्री गुलाम रब्बानी ने भी कहा कि हमारे यहाँ आइए। 5 ऐसे राज्यों से न्योता मिला जहां BJP की सरकारें नहीं है। BJP को पिछड़ता देख कर्नाटक के मंत्री सुनील कुमार ने भी ट्वीट कर मस्क को कर्नाटक आने का न्योता दिया, मगर थोड़ी देर बाद उनका ट्वीट डिलीट कर दिया गया कुछ विशेष कारणों से। कौन से कारण थे मंत्री जी को मालूम होगा।
दिल्ली वाले तो बैठे ही हैं। खैर, अब इतने न्योतों के बाद Elon Musk भारत के किस राज्य में निवेश करने जाएंगे, ये दूर का सवाल है। फिलहाल सोशल मीडिया पर न्योतों की भरमार के बाद पब्लिक भरपूर मौज ले रही है। पहली सुर्खी विदेश से है। संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में तेल भंडार के पास एक बड़ा ड्रोन हमला हुआ है। हमले में 3 लोगों की मौत हो गई है, जिनमें से 2 भारतीय बताए जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक यमन के हूथी विद्रोहियों ने यह ड्रोन हमला करवाया। हूथी संगठन यमन में सत्ता पर काबिज होने के लिए लंबे वक्त से हथियारबंद संघर्ष कर रहा है। हूथी विद्रोहियों को ईरान का समर्थन भी मिला है। दूसरी सुर्खी में बात कोरोना की। देश में मार्च से 12 से 14 साल के बच्चों का टीकाकरण भी शुरू हो सकता है। कोरोना पर टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप के चेयरमैन डॉक्टर एन के अरोड़ा ने आज ये संकेत दिए। उन्होंने कहा कि जब 15 से 18 साल के बच्चों को कवर कर लिया जाएगा तो फिर 12 से 14 साल वालों का टीकाकरण शुरू किया जाएगा। तीसरी सुर्खी में बात उत्तर प्रदेश की राजनीति की। कल खबर आई थी कि भारतीय किसान यूनियन की यूपी विंग ने चुनाव में समाजवादी पार्टी का समर्थन कर दिया है। आज केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान बीकेयू के नेता नरेश टिकैत से मिलने गए थे। उसके बाद खबर आई कि बीकेयू ने सपा को समर्थन देने का फैसला वापस ले लिया है। तो सुर्खियों में बस इतना ही। आखिर में अब कू की राय। आज का सवाल हमने पूछा था कि क्या राज्यों में डबल इंजन की सरकार आने पर ज्यादा विकास होता है। कू पर लोगों ने जवाब दिए हैं, हाँ कहा 71% लोगों ने, ना कहा 29% लोगों ने। अगर आप भी कू पर हमारे पोल्स का हिस्सा बनना चाहते हैं तो कू पर The Lallantop को फॉलो कर सकते हैं। हम कू पर आपसे अलग-अलग मुद्दों पर आपकी राय मांगते रहेंगे। अपनी राय आप हमें कमेंट बॉक्स या hashtag L T show on Koo के साथ आप कू करके भी बता सकते हैं। हम उसे भी The Lallantop Show में शामिल करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। शुक्रिया, शुभ रात्रि।